इतने टेस्टी पोहे कभी नहीं खाए होंगे तो चलिए देखते हैं ये पोहा है इसको दो बार वाश किया है और पर पानी निकाल दिया तो ये है प्याज, आलू, मुंग फली, कड़ी पत्ता और मिर्च और धनिया तो चलिए एक कड़ाई लेते हैं उसमें हमने डाला है ते प्रेल, फिर इसमें हम डालेंगे राई, थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी हींग, और अब से पहले हम डालेंगे मूंग पली, इसे अच्छे से पकने देना है फिर डाले हमने आलू, आलू को मी थोड़ा चीशे पकने देना है इसके बाद हमने डाला है हरी मिल्च और कड़ी पत्ता, इसमें मिक्स करते रहना है और इसमें अब जी हमने डाले है प्याज, इसमें अच्छी से मिक्स करना है फिर हमने डाला है नमक, स्वाद अनुसार मिक्स, मिक्स, मिक्स थोड़ी सी चीनी भी हमने डाली है, जादा में इद्दम थोड़ी से आप डालेंगे हल्दी एक चमच और अब टाइम आया है पोहा डालने का तो हमने पोहे डाल दिये और अब अच्छी तगासे मिक्स करेंगे कलर बहुत ही अच्छा आया है इसे हम थोड़ी देर के लिए ढखेंगे लुक एड़ी कलर ऐसे टेस्टी पोहे आपने कभी नहीं खाये होंगे यह बहुत अलग चाई के बहुत टेस्टी होते है और यह है वोहे और उसमें हम डालेंगे धनिया उपर से धनिया बहुत अच्छा लगता है आ गया ना मुमे पानी तो जल्दी से फटा फट से बनाईए और यह डेड़ी हो गया उसमें हमने डाला है नीमबू का रस और उपर से हमने डाली है सेव और अब इसको हम खाएंगे आगर आपको यह रेसीपी पसंद आए तो हमारे इस वीडियो को ज़रूर जाद से जाद लोगों तक शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यूँ झाल